इसलिए सोना लोभ का प्रतीक है और राम काज में लोभ जो है बाधक है। राम काज में लोभ क्या है? बाधक है। तो मैनाक ने कहा कि दो तोला, चार तोला, दस तोला, सौ तोला, पाँच सौ तोला सोना नहीं, कुंटलों सोना है इसमें, क्योंकि पहाड़ ही है वो। हनुमान जी ने कहा ऐसा है कि आप हो सोने के पहाड़ और मेरा शरीर है पूरा सोने ही सोने का, स्वर्ण शैलाभदेयम। क्यों? पूरा शरीर मेरा कैसा है? सोने का है। और सबसे बड़ी बात यह है, हम सोने से प्रेम नहीं करते हैं, हम जागने से प्रेम करते हैं। राम काज सोने से नहीं होगा, राम काज जागने से होगा। इसलिए राम काज कीने बिना मोय कहाँ विश्राम। और सही बात तो यह है कि हम जा रहे हैं सोने की लंका में। कहाँ जा रहे हैं? सोने की लंका में। लेकिन जा रहे हैं सोने की लंका में, लेकिन सबको जगाने के लिए जा रहे हैं, सबको जगाने के लिए जा रहे हैं, क्योंकि जहां भी जाएंगे सब सोते हुए मिलेंगे। तो मैनाक ने कहा कि आप सोने की लंका में जगाने के लिए जा रहे हो, लेकिन वहां जाओगे तो सब सोते ही मिलेंगे, क्योंकि वहां तो शराब ज़्यादा पी जाती है और शराब पी के सोते हैं तो डबल नशा है। रात में सोने का नशा अलग और शराब पी के सो तो डबल नशा, क्यों भाई, है कि नहीं? तो वहां पर आपको सब सोने वाले ही मिलेंगे और छः छः महीना सोने वाले मिलेंगे। हनुमान जी ने कहा कि वो राक्षस हैं जो पी के सोते हैं और सोते ही रहते हैं और छः छः महीने सोते हैं, कुंभकर्ण जैसे छः छः महीने सोते हैं। लेकिन मैनाक, मैं विभीषण जैसे संत को जगाने के लिए जा रहा हूं कि तुम्हारी भक्ति आज काम आ रही है, मैं आ रहा हूं। और जगाने का मतलब क्या है? राम से जोड़ना। किससे जोड़ना? राम से जोड़ना। तुम जगे कब हो प्यारे? हम तुम्हें जगाने आए हैं। हनुमान जी विभीषण को सो रहा था, विभीषण बोलो सो रहा था कि नहीं? लेकिन राम राम तई सुमरन कीना, हरस हृदय कपि सज्जन चीना। यही सनहट करी हो पहचानी, साधु ते हो न कारज हानि। और विभीषण जी राम राम कह के सो रहे थे कि नहीं? लेकिन आवाज सुनी तो राम राम कह के निकल पड़े कि नहीं निकल पड़े? सीधी सी बात यह है, संत की यात्रा भक्तों को जगाने के लिए होती है। जैसे हनुमान जी की यात्रा सोने के लिए नहीं हुई, ना सोने वालों के लिए हुई है।
भक्तों को जगाने के लिए हुई है और विभीषण जैसे भक्त को जगा के राम से मिलाने के लिए हुई है। ये यात्रा है हनुमान जी की। बोलो है कि नहीं? ऐसे ही हमारी जो यात्रा है वो आप जैसे भक्तों को उपदेश देकर जगा के राम से मिलाने का संकल्प हमारा है कि आप सब राम से मिल जाएं, आपको राम मिल जाएं। ये यही तो जगाना है। ये एक एक शब्द बोलो जगा रहा है कि नहीं? ये जगा ही रहा है। ये तो संसार का रात्रि का सोना और दिन का चलना फिरना काम करना, ये तो चर्याएं हैं। रात्रिचर्या और दिनचर्या दो ही चर्याएं होती कि नहीं होती? रात्रिचर्या और दिनचर्या। तो रात्रिचर्या में व्यक्ति क्या करता है? सोता है। और दिनचर्या में चलता रहता है, काम करता रहता है, अपना करता रहता है कि नहीं? परंतु ये जो परिचर्चा हो रही है, जो परिचर्या इसको कहते हैं, ये परिचर्चा हो रही है कि नहीं? ये परिचर्चा क्या है? ये व्यक्ति के अंदर जो सुसुप्ति है, और कौन सी सुसुप्ति है? हम लोग काम में व्यस्त हैं लेकिन राम में सुस्त हैं। यही सोना है। किसमें व्यस्त हैं हम लोग? काम में व्यस्त हैं। यहां तक कंडीशन है कि लोग रात्रि में भी इतने काम खोपड़ी पर लिए रहते हैं कि एक तो विलंब से सोते हैं। भैया क्यों सोए विलंब से? महाराज इतने काम पेंडिंग पड़े थे, क्या बतावें, बड़ी मुश्किल में तो समय निकाला सोने के लिए। तो अब सो क्यों नहीं रहे हो? इसलिए नहीं सो पा रहा हूं कि टेंशन है कि दिन में ये काम, ये काम, ये काम, ये काम, इतना टेंशन है इसलिए सो नहीं पा रहे। तो बोलो भाई काम कितना हावी हो चुका है, हो चुका है कि नहीं? तो काम के लिए आप जागृत हैं और राम के लिए सोए हुए हैं। हम यही कहते हैं भैया, संसार के काम धाम सब लगे रहेंगे, लेकिन जिंदगी जब तक रहेगी फुर्सत न होगी काम से। कुछ समय ऐसा निकालो प्रेम कर लो राम से। ये जिंदगी जा रही है, राम से प्रेम करने की आवश्यकता है। आप कहोगे महाराज काम कौन करेगा? तो श्रीमद् भगवत गीता का वो श्लोक क्या आप निकाल दोगे? ये भगवान की वाणी है। अगर आप ये कहोगे कि महाराज जी हम राम राम ही करें तो काम कौन करेगा, आप राम से मतलब रखें तो भगवत गीता का श्लोक है अनन्याश्चिंतयन्तो माम ये जनः पर्युपासते हैं तेषाम नित्यायुक्तानाम योगक्षेमम वहाम्यहम। बोलो है कि नहीं? आप अनन्य भाव से भगवान के प्रति समर्पण कर दें और काम करते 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 राम का स्मरण रखें, कोई भी काम आप करें उसमें स्मरण किसका करना है? राम का। तो याद रखना, संसार के जितने काम आपके हाथ से होंगे और काम करते करते यदि राम का स्मरण करते रहोगे तो वो संपूर्ण काम राम बन करके आपका कल्याण कर देंगे। वो संपूर्ण काम राम बनकर के कल्याण कर देंगे। बोलो भाई, जैसे हम चल रहे हैं राम के लिए चल रहे हैं, जो भी कर रहे हैं किसके लिए कर रहे हैं? राम के लिए कर रहे हैं। तो मेरा एक एक काम भजन से जुड़ गया है। किससे जुड़ गया है? एक एक काम भजन से, राम से जुड़ गया है। जैसे एक सूत्र है, व्याकरण का सूत्र है, भज सेवायाम धातु से भजन शब्द बना। ये भजन शब्द किससे बना है? भज सेवायाम धातु से बना है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि आप यदि सात्विकी सेवा कर रहे हैं, सात्विकी कार्य कर रहे हैं, सात्विकी कार्य होना चाहिए। देखो कार्य भी बहुत होते हैं, बोलो होते हैं कि नहीं होते हैं? कहे कि हम काम से जा रहे हैं। अरे बोले बता तो दो भैया कौन से काम से जा रहे हो? अरे बोले ऐसा है, तुम भी डकैत हो, हम भी डकैत हैं, डकैती डालने जा रहे हैं, यही काम से जा रहे हैं, और क्या करने जा रहे हैं? तो बोलो ये सात्विकी काम नहीं है, है क्या? ये तामसी है। बोलो है कि नहीं? सात्विकी काम आप जो भी हाथ से करेंगे उसी को सत्कर्म कहा जाएगा। और यदि सात्विकी कार्य करते करते आपके हाथ से सत्कर्म होता रहेगा तो क्षण क्षण, पल पल, प्रतिपल प्रतिक्षण आपके द्वारा वह सात्विकी कर्म भजन के रूप में माना जाएगा, वही भजन है। इसलिए भैया मैं कह रहा हूं कि आपका जीवन धन्य है, क्योंकि आपको जो एक संदेश, स्वस्थ संदेश मिल रहा है, स्वस्थ उपदेश मिल रहा है कि काम तो करिए आप, और जितना ज्यादा से ज्यादा काम कर सको, मेहनत कर सको करिए, लेकिन उस कर्म में सात्विकता होनी चाहिए और सात्विकता के साथ साथ प्रभु का स्मरण सदा बना रहे। हनुमान जी बोलो लंका में माला लेके गए थे क्या? नहीं गए थे ना माला लेके। लंका में माला लेके नहीं गए थे हनुमान जी, लेकिन लौट के आए तो भगवान कहते अब मैं तुम्हारा ऋणी हो गया। बोलो माला ने भगवान राम को हनुमान का ऋणी बनाया है कि हनुमान के काम ने राम को ऋणी बना दिया है। प्यारे बोलो प्रमाण है कि नहीं? मैं गलत बोल रहा हूं क्या? माला ने राम को ऋणी नहीं बनाया है।
हनुमान के ऋणी राम हुए हैं तो हनुमान के काम से हुए हैं, काम से हुए हैं। बोलो हुए हैं कि नहीं हुए हैं? इसलिए मैं कहता हूं कि अच्छा काम करो। भजन सेवा ही तुम्हारे लिए भजन है। जब व्यक्ति की जवानी हो, एक टावल पड़ी थी यहां भैया, कहीं चली गई हो, तो जब एक तौलिया टाइप की होगी कहीं, हम लाए ही नहीं होंगे, क्या पता इसमें है कि कहाँ है कहाँ नहीं लाए होंगे, हमको कुछ पता ही नहीं रहता है। तो सुनो, अब सुनो, ये तो सब है, होता रहेगा, इसमें नहीं है, ले आओ कहीं से ले आओ, वहीं कमरे अमरे में पड़ी होंगी, कुछ ले आओ। चलो ये है, ये है, ये है, हो गया काम, चल गया। हमको कुछ पता नहीं रहता, इन लोगों को देना चाहिए कुछ वस्त्र वस्त्र जो भी हो। चर्चा क्या हो रही थी जरा बताओ, टाइम भी तो नहीं है उतना, टाइम के लिए कुछ दो। कितना बजा है? साढ़े दस है, पंद्रह मिनट और सुनो, क्योंकि अब टाइम नहीं है, बोलने को तो बहुत कुछ है, कितना सुना दूं, ये लगता है सुनाते ही जाऊं, लेकिन अब क्या करें, वहां लोग सुनने वाले बैठे हैं। ऋणी, संसार ने आपको ऋणिया बना दिया है, आप संसार के ऋणी हो गए, ये बड़ी बात नहीं है। परमात्मा ऋणी हो जाए ये बड़ी बात है। और परमात्मा किससे ऋणी होता है? अच्छा कर्म से ऋणी होता है। होता है कि नहीं? अभी जटायु का नाम आया, परमात्मा जटायु के भी ऋणी हैं। जल भरी नयन कह।